गांव में एक साल पहले बनने वाली 1400 मीटर की सड़क में धांधली का मामला सामने आया। बताया जा रहा है कि सड़क का निर्माण नहीं हुआ और ठेकेदार ने फर्जी तरीके से भुगतान किया। ग्रामीणों ने आरोप लगाते हुए भ्रष्टाचार में लिप्त ठेकेदार के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। कहना, ग्रामीणों का कहना है कि ठेकेदारों ने कच्ची सड़क निर्माण कार्य कागजों में दिखाकर 19 लाख रुपए का गबन किया। गांव के ग्रामीणों ने जिला प्रशासन से तकनीकी जांच कराने की मांग की है। साथ ही जल्द कार्रवाई न होने पर जिला मुख्यालय के गोल चबूतरे पर धरना प्रदर्शन करने की चेतावनी भी दी।
क्षेत्र पंचायत के द्वारा कार्य कराया गया है रोड का, कच्ची, कच्चे गांव का। तो यहाँ रोड तो डला नहीं है और पूरा पैसा खा चुके हैं और यहाँ से लगभग डेढ़ किलोमीटर तक का रोड अंदाजा गया है, जिसमें 19 से 20 लाख रुपए का गमन हुआ है पूरा पूरा।
दो साल पहले। ये दो साल का एक नहीं बाईस में डली।
ज़मीनी स्तर पर कहीं पर रोड नहीं है और इसी तरीके के अन्य जगह भी गांव में काम हुए हैं जिनका पैसा पूरा खा लिया गया है। अब अगर ये काम रजिस्टर में चढ़ गया वहाँ पे गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में, तो उनके माध्यम से तो काम हो चुका है। अब हम लोग कहाँ जाएंगे फिर? फिर तो रोड डलना नहीं है हमारे यहाँ पे।
बिल्कुल।
हम लोग तो परेशान होते ही रहेंगे।
आए दिन हम लोगों को परेशानी होती है।
और यहाँ आए दिन अधिकारी आते हैं, नाना प्रकार की रिपोर्ट लगा जाएंगे और उनका कहना ये भी होता है कि आप ऊंचे लोगों से क्यों मतलब फालतू में पंगा ले रहे हो, आगे जाके आपको दिक्कत होगी, समस्या होगी। पैसे का लोभन देते हैं कि पैसा ले लो और अपनी रिपोर्टें वापस ले लो। तो इससे रिपोर्ट लेने ना लेने से या पैसा लेने से कोई हमारा ज़मीनी स्तर पर कार्य हो, व्यक्तिगत कार्य हमारा खुद का तो है नहीं, सभी का है। जितने लोग यहाँ पे खड़े हैं सबका यहाँ पे आवाजाही हो जाएगी। यहाँ पे ना तो अभी हम खेती किसानी के लिए हमें दूसरों के खेत से आना पड़ता है, अगर उनके खेत अगर बुवाई हो गई तो हम वो भी नहीं निकल पाते, हमारे खेत डले रह जाएंगे फिर।
पेंडिंग में डला है, पूरा पैसा निकाल लिया गया है, उन्नीस लाख रुपए निकाल लिया गया है और आज तक रोड नहीं डाला गया है, जिससे हम लोग ग्रामवासी सभी लोग परेशान हैं। आए दिन हम लोगों को परेशानी आती है। हम लोग खेत में बुवाई पूरी तरह से नहीं करा पाए रोड की वजह से। हर जगह बड़े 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 कांटे पड़े हैं, भारी भारी वृक्ष लगे। उन लोगों ने कह दिया, ग्राम पंचायत ने कह दिया कि रोड डल गया है, सभी लोगों ने कह दिया है। और ये क्षेत्र पंचायत का काम है, क्षेत्र पंचायत वालों ने पैसा भी निकाल लिया गया है। बताइए, अभी तक पूरी तरह से रोड नहीं डला है। सारे अधिकारी आते हैं, कहें कि आप रोड डल गया है, आप मौके पर देखें। हम प्रशासन से ही अनुरोध करते हैं, सभी ग्रामवासी ग्राम गिरवर के सभी लोग बहुत परेशान हैं। प्रशासन से बार बार हमारा अनुरोध है कि रोड का देखा जाए कि मट्टी डली कि नहीं डली।